तो हमें अब 10 का सिक्का यहाँ पे डालने वाला हूँ, अभी आप देखोगे क्या होगा, ठीक है मैं यहाँ पे डालता हूँ, इस पॉइंट पे हलो फ्रेंट्स, वेलकम टो मेकैनिकल टेक हिंदी, फ्रेंट्स इस चैनल पे मैंने अभी तक 800 से ज़्यादा वीडियो अप्रोड किया है, लेकिन अगर आपने टॉप फाइप, सबसे ज़्यादा पुछा आने वाला कमेंट की बात करें, तो उसमें से एक कमेंट यह भी होने पाला है, बहुत से लोग यह पुछते हैं कि सर हम अपने बाइक्या स्कूटर के टायर को कब या फिर कितने किलोमेटर में बदल दे, तो आज मैं आपको यह जो 10 रुपे का आप सिक्का देख रहे हो, इस 10 रुपे के कोईन से बताऊंगे कैसे चेक कर सकते हो, कि आपके बा साल ऐसे periodic maintenance के parts होते हैं, जिने एक certain किलोमेटर के बाद चेंज कर देना चाहिए, 5000 किलोमेटर, 10,000 किलोमेटर, 15,000 किलोमेटर, लेकिन उस तरह से टायर का condition ऐसा नहीं है, कि भाई, 20,000 हो गया चेंज कर दो, 25,000 हो गया चेंज कर दो, बिलकुल नहीं, डिपेंड करता है कि आ अलग अलग आपको बाई कि आइसकोटर के टायर में अलग ट्रेंज दिखाई देते हैं, तो इनका जो groups है, जो ट्रेंज है, उसका condition कैसा है, कहीं ट्रेंज जादा तो नहीं घिस गया है, और mostly दिखा गया है कि इंडिया में जो टायर manufacturing company है, वो recommend करती है 2 mm, अगर उससे कम ट गयर जेव आपको online मिल जाएगा, हाला कि महंगा होता है, लेकिन reference के लिए मैं लिंक description दे दूँगा, और एक और देशी जोगार जो के मैंने खुद से बनाया था, माचिस की तिली और जो हमारा toothpick हो था, उसमें मैंने red और green marking करके एक video बनाया था, जहां पे मैंने आपको ब अब फेंड देखिए, आप इस 10 रुपए के सिक्क्य में गौर करें, कि यह जो 1 और 0 लिखा हुआ है, तो यह जो 1 और 0 का यह जो lowest point है, मैं आपको दिखाता हूँ, यह जो 1 का यह जो lowest point है, और यह जो 0 का lowest point है, यह हमारा reference point, इसी से में मालूम चलेगा, कि tire सही है या बदल तो आप देखो, कि जो 0 का, जो end point है, वो start हुआ है 8 से, और जो सिक्क्य का end point है, वो है 8.2 mm में जाके खतम हुआ है, तो इस तरह से, यह जो reference point हमारा है, वो approximately 2 mm हो गया, अब शले मैं आपको क्या करता हूँ, कि एक ऐसा tire, जो कि सही है, उसको measure करकर दिखाता हूँ, फिर मैं इस पोर्शन में ही, तो हमें जो side का portion है, इस के group का check नहीं करना है, में लिए हमें focus करना है, इस area में, अब देखे हम लोग सिंप्री क्या करने वाले है, क्योंकि हमें इस पर चेक करना है, तो मैं आभी दिखाता हूँ, आपको करके, ठीक है मैं आपको दिखाता हूँ, यहा बहुत जादा important है, क्योंकि अगर मैं आपको यहां पर ठीक दिखाता हूँ, अगर हम जो ऊपर से देखेंगे, तो गड़ बड़ हो जाएगा, तो हमें हमेशा reference जो है, इस तरह से perpendicular लेके चलना है, ठीक है, यहां से check करना है, अब आपको साफ साफ देख रहे हो, कि जो 10 का, आप देखो यह चिप गया है, ठीक है, यह अंदर चला गया है, यानि कि यह जो trade है, वो 2 mm से काफी जादा है, तो tire का condition बिल्कुल सही है, इसे बिल्कुल नहीं बदलना है, मैं आपको इस portion पे भी दिखाता हूँ, दो तरीके से दिखाऊँ तो जादा बेहतर रहेगा, ठीक पे भी, इस point पे भी 2 mm से जादा है, तो हमें यह मालूम चलता है, इस 10 रुपए के सिक्के से, असानी से मैं चेक कर लूँगा, hardly 10 सिकंड लगेगा, मैं देखके कहीं पे भी डालूँगा, चेक कर लूँगा कि भाई, condition कैसा है, condition मैं देख रहा हूँ, यहाँ पे बिल्कुल करके देखता हूँ, अब यहाँ आपको साफ साफ अंतर दिखाए देरा, परपेट्टेकुलर आपका वीउ है, फिर भी आप देख सकते हो, कि 10 क्या क्या आप बोलो, 0.5 mm से भी आपको कम दिखाए देरा है, यानि कि जो वन जीरो वो बहुत अच्छी तरह से विजिबल है, जानि कि जो हमारा ट्रेड है, वो बहुत जादा वेराट हो चुका है, आप एक जगह ने करीब दो-तीन जगह भी इस तरह से रख सकते हो, अलग-अलग ग्रूफ का चेक कर सकते हो, लेकिन इस टायर का आप देख सकते हो, कि ग्रूफ जो है, वो जो ट्रेड है, वो बहुत जादा कम है, तो इस टायर को चेंज कर देना चाहिए, यह जादा बहतर होगा, पीछे का टायर का भी सेम आप इसी तरीके से मेजर कर सकते हो, तो फ्रेंट्स आप भी अपने टायर का जो ट्रेड का डिप्थ गेर है, वो आप इस 10 रुपए के सिक्के से जरूर मेजर कर रह इसके लाब अगर आप चैनल पे नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आकान को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टन वीडियो के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के तरू मिलते रहे मिलते अगले वीडियो में, थांक्स वराचिंग इस वीडियो, गुडबाई